Hello and welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी कि western dress में मस्ट have या फिर ऐसी कौन सी western dress है जो आप सबके अलमारी में होनी चाहिए। मैं आज बताऊंगी आप ड्रेस जो आपका कंप्लीट एक western dress का सेट बन जाएगा जो आप सब लड़कियों के अलमारी में होनी चाहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले और जो सबसे मेन western dress में है वो एक बेसिक डेनिम जीन्स। आप सबके पास एक ब्लू कलर की बेसिक डेनिम जीन्स होनी चाहिए। आप जीन्स लेते टाइम दो तीन बातों का ध्यान रखो। सबसे पहले जीन्स का पैटर्न, कलर और उसकी फैब्रिक, ये तीनों चीज़ अगर आप सही से ले लेते हो तो जो आपके पास जो जीन्स है वो कभी भी आउट ऑफ फैशन या फिर आउट ऑफ ट्रेंड नहीं जाएगी। तीन चार कलर की, तीन चार पैटर्न में जीन्स रखो, बस कंप्लीट है। आपको जीन्स का पूरा दुकान नहीं लगाना है अलमारी में अपने। बहुत ही कम जीन्स रखो लेकिन बहुत ही अच्छी पीस रखो। तो जीन्स पे बहुत हो गया ज्ञान। अब नंबर दो, एक बेसिक वाइट टी शर्ट। आप सबके पास एक बेसिक वाइट टी शर्ट होनी चाहिए, सभी लड़कियों के पास। आप इसको विंटर में, समर में बहुत तरीके से यूज़ कर सकती हैं। बेसिक वाइट टी शर्ट को आप jeans, joggers, skirt, pant, salwar, आप बोहो लुक क्रिएट करना है तो आप धोती पैंट के साथ आप वाइट टी शर्ट प्लेन, जिसमें कोई ग्राफिक या फिर कोई और प्रिंट ऐड ना हो, कोई और एलिमेंट उसमें ऐड ना हो, तो आप एक बेसिक वाइट टी शर्ट अपने अलमारी में ज़रूर रखें। ये आपको modern से western dress को सेट के लिए सबसे मेन एक बेसिक वाइट टी शर्ट है जो आप सबके पास होगा। के बाद है बेसिक ब्लैक कलर की टर्टल नेक टी शर्ट, जैसे मैंने पहना है देखो वीडियो में। आप इस टाइप की एक बेसिक ब्लैक कलर की टर्टल नेक टी शर्ट ले सकते हो। आप अगर इन्वेस्ट करना है टर्टल नेक में तो आप दो तीन कलर है जो सॉलिड कलर में ले सकते हो, जैसे ब्लैक, न्यूट्रल या फिर वाइट। ये बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है विंटर्स में। आप इसको लेयरिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, आप इसको ट्राउज़र पे पहन सकती हो, आप इसको बहुत तरीके से यूज़ कर सकते हो। यहाँ तक कि आपको विंटर में किसी शादी फंक्शन में जाना है तो आप इसको साड़ी पे यूज़ कर सकते हो। के पास एक बेसिक ब्लैक टर्टल नेक की टी शर्ट होनी चाहिए। उसके बाद एक ब्यूटीफुल प्रिंटेड मिडी ड्रेस। आप कहीं ट्रैवल कर रही हो या फिर लंच ब्रंच में आपको कहीं जाना है तो आपका ये परफेक्ट ड्रेस कोड बन सकता है। आप मिडी ड्रेस अपनी बॉडी शेप के अकॉर्डिंग ले सकती हैं। आप जो वेस्ट लाइन के बाद जो फ्लेयर वाला आता है आप वैसा ले सकती हैं।
प्रिंटेड में ले सकती हैं, जो फ्लावर प्रिंटेड आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो आप उस टाइप की फ्लावर प्रिंटेड में ले सकती हैं। ये मिडी ड्रेस में हर कोई, हर एक लड़की बहुत ही ज़्यादा क्यूट दिखती है। आप उसके बाद है एक लेदर जैकेट। हर एक लड़की के पास एक लेदर की जैकेट होनी चाहिए। अगेन ये ट्रैवल पर्पस के लिए बहुत ही बहुत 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 ज़्यादा बेस्ट होता है। अगर ट्रैवल नहीं भी करना है आपको, लेकिन आपको कहीं मान लो न्यू ईयर पार्टी में जाना हो या फिर क्रिसमस पार्टी में जाना हो या फिर कैजुअल कहीं भी जाना हो, तो एक लेदर जैकेट आपके पूरे होल ड्रेस में एक ग्लैमर ऐड कर देता है। आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आप सिंपल सी टी शर्ट, प्लेन जीन्स, उसके ऊपर लेदर जैकेट पहन लो, बस आप रेडी हो कहीं भी जाने के लिए। लेदर जैकेट खरीदने के लिए मैं अगेन आपको कुछ टिप्स बताती हूँ। लेदर जैकेट आप सिर्फ तीन कलर में ही लें, मेरे ख्याल से अच्छा लगता है। सॉलिड जो कलर, जो न्यूट्रल कलर होता है, बेज, ब्राउन या फिर ब्लैक, ये इंडियन स्किन टोन के लिए बेस्ट होता है ये कलर, आप इन्हीं में से लें। और बहुत ज़्यादा पैचेस या फिर बहुत ज़्यादा चैन है वो बहुत ज़्यादा बेकार लगता है, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है। तो आप एक सिंपल सोवर लेदर जैकेट लें। उसके बाद है एक डेनिम जैकेट। डेनिम जैकेट के बारे में मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है कि आप डेनिम जैकेट को कितने तरह से विंटर में यूज़ कर सकती हैं। ये बहुत ही ज़्यादा विंटर अप्रोप्रिएट होता है, आप इसको बहुत तरीके से यूज़ कर सकते हैं। लास्ट और नंबर सेवन पे है एक वाइट शर्ट या फिर एक सैटिन की शर्ट। इसको मैंने लास्ट नंबर पे इसलिए रखा है कि क्योंकि इसके बारे में भी मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है कि आप वाइट शर्ट को या फिर एक सैटिन की शर्ट को कितने तरह से आप यूज़ कर सकती हैं। आप इसको कैजुअल वेयर में यूज़ कर सकती हैं। अगर कहीं आप वेडिंग फंक्शन में जा रही हैं तो उसके लिए भी बहुत मल्टीपल तरीके से यूज़ कर सकती हैं आप इसको स्कर्ट पे, इसको शरारे पे, इसको लहंगा पे, इसको कोई भी एथनिक अगर आप प्लाजो या फिर पैंट लेती है उस पे, तो ये बहुत ही क्लासी मास्टरपीस है एक वाइट शर्ट या फिर सैटिन की शर्ट। अभी अगर आपको किसी वेडिंग में जाना हो, आपके पास कोई पुराना लहंगा या फिर कोई शरारा स्टाइल स्टाइल में हो या फिर स्कर्ट हो, तो उसके ऊपर आप सैटिन की शर्ट डाल लो, तो बस आप रेडी हो जाने के लिए किसी भी वेडिंग फंक्शन में। ज़रूरी नहीं है कि मैंने जो आपको वीडियो में बताया है वो सारे आपके पास होना चाहिए। मैं जस्ट आपको एक आइडिया दे रही हूँ। अगर आपके अलमारी में ये रहेगी तो आप इसको बहुत तरीके से बहुत बार यूज़ कर सकती हैं। कभी भी ये यूज़लेस या फिर कभी भी आउट ऑफ ट्रेंड नहीं जाता है। मैंने वही ड्रेस अपने इस लिस्ट में रखी है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें।